आप सभी को स्रामण मास की एवं सिवरात्री की बहुत-बहुत मंगल कामना सभी दर्शुकों को बहुत-बहुत सुब कामना आज हम वीडियो के माध्यम से स्रामण सिवरात्री पर चर्चा करेंगे इसके दिविनलब पहलों पर चर्चा करेंगे कि सिवरात्री पे क्या खास है और किस तरह से बर्वान संकर की बुजा करनी चाहिए किसको क्या लाब मिलता है और साथ में अगर कोई विक्ति मंदिर तक ना जा सके कि बर्दमान परवेश परिस्तिती इस तरह की है तो वो किस प्रकार घर में रहकर की खुजा कर सकता है उसकी पूर्टी कैसे हो सकती है उसके क्या तरीके हैं क्या विकल्प है इतनों पुरे बर्ष में बारह सिवरात्रियां होती हैं और उसने स्रावन मास की सिवरात्री और फालवन मास की सिवरात्री विशेश होती है वर्ष में दो सिवरात्री बहुत विशेश होती है इसमें भगवान संकर की विशेश रूप से माता पारवती और संकर जी की पूजा की जाती है शुरात्री ब्रत के बारे में ऐसा शास्त्रों में कहा गया है, पुराणों में कहा गया है कि अगर कोई भी व्यप्ति बर्स भर कोई ब्रत उख्वास नहीं कर सकता है किसी कारण बर्स या जान बुझ करके भी अगर वो नहीं कर पाता है तो भी अगर केवल मात्र सिवरात्री का ब्रत कर ले तो उसे पूरे साल के ब्रत उख्वास का फल प्राप्त होता है बहुत ही बड़ा अमोग फल है सिवरात्री के ब्रत का और इसके साथ साथ में चारों फ़दार्थों के धर्म, अर्थ, काम, मोच चारों चीजों की ताफ्की होती है शुदात्री का व्रत ऐसा हो तम व्रत भगवान सिव और माता पारवती और शमर्पित यह व्रत इस्त्री पुरुष बालक युवा कन्या सभी वर्वों के लिए बहुत ही उप्योगी है और हर व्यक्ती जो भी व्रत करता है उसे कुछ न कुछ भषबवान संकर की प्रपा से जरूर प्राफ्ट वैसे तो प्रत का विधान बहुत बड़ा है जितना भी अधिक से अधिक किया जाए उसका अधिक फल प्राफ्ट होता है लेकिन पिर भी संचित में अगर कहा जाए तो अगर कोई व्यक्ति इस ब्रत को निर्जल ब्रत बिना जल पिये रख सकता है तो बहुत अच्छी बात है और अगर बिना जल के बिना नहीं रह सकता है तो फलाहार करके फिज़ सकता है और फलाहार करके नहीं रह सकता है तो एक आहारी कि निर्भर करता है कि लेकिन रहना जरूर चाहिए तुकि इस व्रत को करने से भगवान शीव की जो प्रशन्नता होती है उससे व्यक्ति की अधिक से अधिक मनो कामनाएं पूर्ण होती है इस बार जो शुरात्री का ब्रत है 6 अगस्त 2020 सुप्रवार को पड़ रहा है और शुप्रवार का दिन आरद्रा नक्षत्र और सर्वार सिद्यो इस ब्रत की विशेषता है सर्वार सिद्यो में शुरात्री पड़ रही है और जो ही ऐसे योग में ऐसे सुबस योग में पुजन करेगा और किसी मनो कामना के साथ करेगा तो ये निश्चित है कि उसी मनो कामना जरूपूर पूर रही है अग साथ में इसके लावा ब्रत के कई सारे नियम भी होते हैं शुरात्री के ब्रत में पूजा चार प्रहर की पूजा का विसेश विधान बता जाए इसमें चार बार भगवान संकर की पूजा होती है इस बार जो पूजा का सबसे अहम समय है छे अगस्त शुक्रवार को प्राता साड़े छे बज़े से और आठ पचास बज़े के बीच का है इसके बाद प्रधोसकाल का जो समय है वो साम को 7 बच कर दो मिनट से ले करके और 9 बच कर 40 मिनट के मत्यका है यह प्रदोस काल का पूजन का समय है और इसके बाद में जो तीसरा है वो निशीत काल का है यह दिन का पहला पूजन का जो समय है वो दिन का है इसके बाद में प्रदोस काल का है जो साम को साथ बचकर दो मिनट से ले करके और नो बचकर 40 मिनट के मतिका है और इसके बाद में याधित काल में ए निसाँ काल में रातरी काल में फुजा करने का जो समय है, वो बारा बचकर 55 जब समय है। इसलिए है कि अगर मुहोर्ट के दौरान फुजा की जाए, तो मिलने वाला जो फल होता है, ऑधिक मिलता है। और कार्षिधी की जो संभावना होती प्रबल संभावना होती इसके बाद में किस तरह से भगवान की पुजा करनी चाहिए और अगर कोई मंदिल न जा सके तो जो किस परकार से करे ? इसका दूसरा तरीका है जिस प्रकार से इस्तमें इस्तिती चल लगी है, मन्निल में जाना, विर्भार में जाना थोड़ा सा, असंभो सा लगता है, थोड़ा सा, खत्रा होता है, भै होता है लोगों में, तो कोई भी व्यक्ति जो इस व्रत को करता है, पूजन की सामखरी एकत्र करके, अपने घर में मिट्टी का स्यूलिंग बना करके, पार्ट्यूलिंग बना करके भी उसका पूजन कर सकता है, और कहीं पवित्र स्थान से, पीपल के ब्रिक्ष से, देल के ब्रिक्ष से, या किसी भी देव ब्रिक्ष से, घंगा आधि पवित्र नदियों के तट से, किसी गोफा से, ऐसे किसी जगह से मिट्टी को उला करके, और उसको सुद्ध करके, उसको सिल्लिंग का निर्माड करे, और साज में पुरा भगवान संकर के परिवार, परिवार की ब्रथिमा बना सकते हैं, परिवार की परिमा बनावें, और उनकी प्राणपतिष्ठा करके उनका पुझन करें यथा सम्झो और अविशेख करें और अविशेख करने के बाद में उन मुर्तियों की विशेश-पूजा-अर्चना करके और फिर मुर्तियों का विशेखन कर दिया जाए तो इस तरह से करने से भी पूर्ती हो जाती है और इसके अलामा जो पार्थिवलिंग पूजन का जो विधान है उससे करीव एक हजार गुणा अधिक फल प्राप्ती होती है तो अगर कोई व्यक्ति मंदिर में जा करके नहीं कर सकता है तो इस प्रकार से सिवलिंग मिठ्टी का लिग मना करके और पूजे परिवार की मूर्ती बना करके और उसको पूजा करे और अभिशेख करे तो उससे उसको अधिक फल की ताफ्ती होती है पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए वैसे तो बहुत बड़ा बड़ा बिधान है पांच उप्चार है, दस उप्चार है, सोड़श उप्चार है तो यह निर्भर करता है कि हमारी समता, हमारी संसाधन, समय इन पे निर्भर करता है कि हमारे पार समय क्या है, संसाधन क्या है, तो उस हिसाब से हम फूजन करते हैं और सिवरात्री में या वैसे भी भगवान संकर को जलधारा जो है, बहुत अधिक प्रियव होती है तो रुद्रा विशेक का इसमें बहुत बड़ा महत हो रुद्रा विशेक जरूर करना चाहिए, इससे व्यक्त की कामनाओं की पूरती अवश्य होती है और साथ में ये भी विधान है कि किस कामना के लिए कौन से द्रब्य का प्रियोग किया जाए ब्रक्ति की क्या कामना है और उस कामना के अनुसार कौन से द्रभ्य का प्रियोग किया जाए यह भी आवस्यक है अगर हम उसके अनुसार करते हैं तो कार्य सिद्धी की संभावना और प्रवल हो जाती है वैसे तो जलधारा प्रियो उखरा जलधारा मात्र से ही भगवान सी उपशन्ड होते हैं लेकिन अगर विशेश के अनसार उस बस्तू विशेश से उस द्रब्य विशेश से अगर अविशेश किया जाए तो बहुत अच्छा होता है जैसे अगर संतान की कामना है तो काय के दूर से विशेख करना चाहिए, परसुवाद की कामना है तो दही से विशेख करना चाहिए, अगर किसी प्रकार की सरीर में व्यादी है, परेसानी है, तो फुस के जल से, फुशोदक से करना चाहिए, साथ में घी से भी करना चाहिए, निर्टन के अद्मि दिक्त है तो गंय के रश्ति व्पवानका विशिक किया सकता है परस पर्दमिंदी अध्रिश मेले के लिए as तो ऄर्फ परीती वढ़ाने के लिए मधु से विशिक्ष किया सकता है तो अर। त सिस्थ करना दूरर को व . पोछए हैं 10 गई कि सकुनी वर प्रापिति करनेके लिए नानब्वकुंपलों के रसक अभिश्र करना चाहिए और स्थे सत्र tough गई किसी प्रि concludes की ग्यादी है तो सरसरो के पे तेल या मेरे विश्रक करना चाहिए और सबसे दूद के अविशेक की सबसे खास बात ये है कि अगर किसी को संतान की कामना संतान में बाधा है संतान नहीं हो रही है तो उसके लिए कहा गया है कि सद्यह पुत्रम आपनोती पैसा चा विशेशनाथ अगर इस तरह से दूर से अभशेख भगवान संकर कर दिया जाए तो पुत्र प्राप्ति संतान की प्राप्ति जरूर होती है इसी तरह से और भी कई सारी चीजें हैं अगर मान लिया विद्या बुद्धी की कामना है विद्यार्थी वर्ग के लिए सरक्रा में इसे जल से रिशे करने का बहुत बड़ा विधान है उससे किया जा सकता है उससे बुधी प्रखर होती है और बुधीतीवर होती है तो इस तरह से भगवान संकर को अलग अलग कामना विशेश से रिधा विशे करना चाहिए और खास करके ये ब्रत जो है पमादी कन्याओं के लिए ये बहुत ही उपयोगी है और अगर विवाहकार में और इस तरह की कोई ब्योधान हो रावबाधा हो रही हो और उत्तंबर प्राप्ती की कामना हो तो भगवान संकर की पूजा करके 16 स्रिंगार मापारबती और संकर जी को अरपन करना चाहिए और उसके हिसाब से फल और मिश्चान इत्यारी नानव प्रकार के नई बेजर पन करना चाहिए के इस तरह से करने से पारिक अन्याओं को बर्की भी उत्तंबर की आफ़ी होती है तो कुल मिलां करके यह जो सुरापरी का प्रत है यह सभी के लिए बहुत उप्योगी है और इसको इस तरह से करना चाहिए or अगर मंदिर में ना जा सक Korean तो मिट्टी की मुट्टी बना तरके उसका विश्यक करें और उसका लाख राप्त करें बहुत बहुत धन्य कि तियरा पाज हम दोसर और बनाओं परिये दें पुलियांची बिकाएंगे